हेलो एब्रीवन वेलकम बैक तो माई चानल तो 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 एम गोईंग तो रिव्यू दिस ग्लियर एंटि डैंडर्फ नरिशिंग हैर ओयल तो इस ओयल का जो प्राइस है वो है 99 रूपीज और इसका जो क्वांटिटी है वो है 150 ml और इसका जो शेल्फ लाइफ है वो है 18 मंच यानि की डेर साल तक आप इस ओयल को यूज कर सकते हो अब इसके पैकेजिंग के बारे में बात करते हैं तो यह एक स्काई कलर के या फिर आप बोल सकते हो की लाइट ब्लू कलर के प्लास्टिक के बॉड़ में आता है और ट्रैफल फ्रेंडली है प्लास्टिक का होने क अपने साथ लें जासकते हो यह लिक नहीं करेगा और जो ओएल है वो बिल्कुल पानी के जैसा लिए वाइट कलर का है इसका फ्रेंडली जो है बहुत ज्यादा अच्छा है 1 माइल्ड सार फ्रेंडली है कोई ज्यादा डीप हेवी फ्रेंडली नहीं है इसका पीछे इसके सारे ingredients लिखे हुए है यह पूरी तरह से chemical product है सब कुच इसमें chemical है कोई भी natural product इसमें used नहीं है मतलब natural ingredient इसमें used नहीं किया है सारे जो ingredients है सब ही chemical है मेरा experience जो है इसके साथ की मेरे scalp पे इसने कोई ज्यादा अच्छा काम नहीं किया है आप देख सकते हो कि एक साल में मैंने इसको कितना यूज किया है करीबन आप देख सकते हो कि मैंने एक साल में इसको 60% तक यूज किया है 40% अभी भी बाकी है अगर आपके scalp में कोई ज्यादा severe dandruff की problem ना हो तो शायद या आपको आपके लिए काम आ सकता है लेकिन अगर आपका scalp बहुत ज्यादा dry है जैसे कि मेरा scalp बहुत ज्यादा dry है तो बहुत ज्यादा dry scalp पे फलेकी scalp पे ये काम नहीं करता है अगर आपको बहुत ही कम dandruff का problem हो या फिर अगर आपके scalp पे रिसेंटली dandruff आना शुरू हुआ है तो आप इसको यूज़ कर सकते हो ये आपके लिए काम आएगा इसको यूज़ करने का तरीका है कि रात को आप इस oil को अपने scalp पे मसाज करके लगा लो अच्छे से पूरी रात अपने scalp पे इस oil को रहने दो फिर सुबा उटके कोई भी anti dandruff shampoo से आप इसको धोलो तो यही है इसको यूज़ करने का तरीका कम dandruff वाले लोगों को शायद ये पसंद आएगा लेकिन मुझे ये कुछ causes की वज़े से मुझे ये पसंद नहीं है first of all ये बहुत ही ज्यादा chemical chemical product है बहुत ज्यादा chemicals, mineral oils, parabens इसमें used होते हैं तो ये हमारे बालों के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है अगर आप इसको regular use करोगे तो ये आपके बालों को शायद damaged भी कर सकता है और दूसरा जो cause है इसको नापसंद करने का वो है कि ये बोलता है कि ये anti dandruff oil है आपके scalp से जितना भी dandruff है सब को remove कर देगा लेकिन मेरा personal experience रहा है कि ये बहुत ज्यादा dandruff में काम नहीं करता है अगर हलका full का dandruff हो तो ये उसको हटा देता है so this is all for today's video मेरा point of view is oil के बारे में यही है और अगर आप लोगों को मेरा यह review पसंद आया हो helpful रहा है तो please मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए और इस video को एक like कर दीजिए thanks for watching bye